जय शनिदेव। प्रिय भक्तगणों, मैं आप सभी व्यूअर्स का हमारे इस चैनल guru rajneesh rishi ji के मासिक राशिफल के प्रोग्राम में हार्दिक स्वागत करता हूं, जहां हम चर्चा करने जा रहे हैं अप्रैल दो हज़ार इक्कीस के ग्रह गोचर की और अप्रैल दो हज़ार इक्कीस के masik rashifal की। अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में पांच मुख्य ग्रह यानी कि बुध, शुक्र, सूर्य, मंगल और बृहस्पति अपनी राशि का परिवर्तन करने जा रहे हैं, जिसका प्रभाव आपके जीवन के हर क्षेत्र पर पड़ने वाला है। आपकी इनकम पर इसका प्रभाव पड़ेगा, आपके जॉब और आपके बिजनेस पर इसका प्रभाव पड़ेगा, आपके भाग्य पर भी इसका प्रभाव पड़ेगा, आपके शादीशुदा जीवन पर भी इसका प्रभाव पड़ेगा, आपके रिलेशनशिप्स पर भी इसका प्रभाव पड़ेगा, आपकी पढ़ाई पर भी आपको इसका असर दिखाई देगा और साथ ही साथ आपके मकान लेने के और नए वाहन लेने के डिसीजन को भी ये राशि परिवर्तन अफेक्ट करने वाला है। इसका असर आपके ऊपर दिखाई देने वाला है। स्वास्थ्य पर भी इसका कुछ ना कुछ प्रभाव आपको अपने जीवन में देखने को मिलने वाला है और इस राशिफल के प्रोग्राम में हम इन्हीं प्रभावों की चर्चा करेंगे। साथ ही साथ अप्रैल दो हज़ार इक्कीस क्योंकि चैत्र का पावन महीना है, जिसमें नवरात्रि भी तेरह से बाईस अप्रैल के बीच में ये त्योहार पड़ने वाला है। माता रानी का ये विशेष त्योहार है, तो उससे संबंधित भी मैं आपको कुछ विशेष उपाय बताने जा रहा हूं और इन उपायों को नवरात्रि के दौरान करके आप अपनी हर मनोकामना को सिद्ध कर सकते हैं। तो आशा करता हूं आप इस प्रोग्राम में हमारे साथ अंत तक बने रहेंगे, सभी उपायों को सुनेंगे, अपने राशिफल को समझेंगे और उसके पश्चात अपने जीवन में सही निर्णय लेंगे, इन उपायों को अपनाकर अपने जीवन का परिवर्तन करेंगे। तो चलिए अब विलंब नहीं करते हैं और शुरुआत करते हैं आपके राशिफल के साथ।
ज्ञान गंगा, ज्ञान गंगा।
चलिए भक्तगणों, अब हम लोग काल पुरुष की कुंडली के अध्ययन करने जा रहे हैं, जिससे हम समझेंगे कि अप्रैल दो हज़ार इक्कीस के ग्रह गोचर में क्या मुख्य बातें हैं। तो काल पुरुष की कुंडली में जो पहला भाव होता है वो मेष राशि का भाव होता है और मेष राशि का भाव इस समय पर मुख्य ग्रहों से वंचित है। अप्रैल की शुरुआत में कोई भी मुख्य ग्रह मेष राशि में गोचर नहीं कर रहा है, परंतु यहाँ पर दस अप्रैल के पश्चात शुक्र देवता अपनी उच्च की राशि यानी कि मीन राशि से राशि परिवर्तन कर कर मेष राशि में आकर विराजमान हो जाएंगे।
अब क्योंकि मेष राशि मंगल देवता की राशि है और मंगल देवता की शुक्र देवता के साथ अनबन रहती है, शत्रुता रहती है, इस वजह से ये राशि परिवर्तन आपके लिए इतना शुभ नहीं है, क्योंकि पहले शुक्र देवता एक बहुत ही अच्छी स्थिति में थे, परंतु अब वो एक खराब स्थिति में आकर विराजमान हो जाएंगे। इसी के साथ साथ शुक्र देवता के पीछे पीछे सूर्य देवता अपनी राशि का परिवर्तन करेंगे और चौदह अप्रैल को वो भी मीन राशि से राशि परिवर्तन करके मेष राशि में आकर गोचर करने लगेंगे। परंतु ये गोचर आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा शुभ है, क्योंकि मेष राशि सूर्य देवता की उच्च की राशि है, तो इसलिए ये गोचर आपको शुभ परिणाम देगा, शुभ रिजल्ट्स देगा, बहुत ज्यादा फायदा पहुंचाएगा। सूर्य देवता यहां पर विराजमान होकर आपको भरपूर आशीर्वाद देंगे। इसका हम लोग विस्तार से आपके राशिफल में भी चर्चा करेंगे। अब आगे बढ़ते तो हम देखेंगे कि जो वृषभ राशि का भाव है, जो कि कालपुरुष की कुंडली में दूसरा भाव होता है, उसमें महीने की शुरुआत में मंगल और राहु देवता एक साथ बैठे हुए हैं और वो एक बहुत ही भयंकर योग यानी कि अंगारक योग का निर्माण करते हैं, जो कि एक बड़ा ही अशुभ योग है। परंतु ये जो योग है वो चौदह अप्रैल को भंग होगा, जिसके पश्चात मंगल देवता राशि परिवर्तन करके वो बुध बुध की राशि यानी कि मिथुन राशि में आकर विराजमान हो जाएंगे। अब मिथुन जो राशि है वो बुध देवता की राशि है और क्योंकि मंगल देवता के साथ उनकी भी बहुत ज्यादा कोई मित्रता नहीं है, इसलिए इस ग्रह राशि परिवर्तन का कोई खास प्रभाव आपके जीवन में नहीं आएगा, क्योंकि पहले भी अंगारक योग का निर्माण था तो वो आपको शुभ फल दे रहा था। अब जो नया राशि परिवर्तन है उससे भी कोई खास परिणाम आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसके बाद जो आपकी कुंडली का चौथा भाव है, जो कि कर्क राशि का भाव होता है, साथ ही साथ पांचवा भाव जो कि सिंह राशि के लिए है, छठा भाव जो कि कन्या राशि के लिए है और सातवां भाव जो कि तुला राशि के लिए है। ये चारों जो खाने हैं, जो चारों भाव हैं, ये मुख्य ग्रहों से अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में वंचित रहने वाले हैं। इसके बाद हम लोग देखते हैं आपकी कुंडली के अष्टम भाव को। अब अष्टम भाव में यहाँ पर केतु देवता विराजमान है। अब ये मंगल देवता की राशि वृश्चिक राशि है, क्योंकि केतु और मंगल में कोई शत्रुता नहीं है, तो इसलिए इसके कोई अशुभ परिणाम आपको देखने को नहीं मिलेंगे, बल्कि ये राशि परिवर्तन कुल मिला के कुछ लोगों के लिए शुभ भी सिद्ध होगा, जिसकी हम लोग आगे चर्चा भी करने जाएंगे। आगे अगर हम बढ़ते हैं तो हम देखते हैं आपकी कुंडली का जो नवा भाव है यानी कि जो नाइन्थ हाउस है, वो भी मुख्य ग्रहों से इस महीने वंचित रहने वाला है। आगे अब कुंडली का जो दसवां भाव है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां पर शनिदेव अपनी ही राशि यानी कि मकर राशि में गोचर कर रहे हैं और उनके साथ बृहस्पति भी नीच राशि में, यानी कि उनके लिए जो नीच राशि होती है वो यहाँ पर मकर राशि होती है उसमें ये गोचर कर रहे हैं, परंतु इस गोचर को समाप्त करके वो छह अप्रैल को कुंभ राशि में परिवर्तन कर जाएंगे। अब उनका ये जो परिवर्तन है ये आपके लिए कोई बहुत ज्यादा शुभ प्रभाव तो नहीं लेकर आएगा, परंतु उनकी नीच अवस्था से आप बाहर निकल जाने की वजह से कुछ ना कुछ अच्छी चीजें आपके जीवन में अवश्य होंगी। कम से कम जो खराब परिणाम है वो तो अब दूर हो ही जाएंगे। चलिए चर्चा को आगे बढ़ा रहे हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि ग्यारहवें भाव में जो बुध देवता थे वो महीने की शुरुआत में विराजमान थे, परंतु वो एक अप्रैल को ही अपनी राशि का परिवर्तन करेंगे और अपनी नीच राशि यानी कि meen rashi में आकर गोचर करने लगेंगे। अब यहाँ पर क्योंकि दस अप्रैल तक उनके साथ शुक्र देवता भी विराजमान थे जिनके लिए उनकी उच्च राशि थी, तो इसलिए कहीं ना कहीं बुध का दस अप्रैल तक तो नीच भंग होता है, परंतु जब शुक्र देवता राशि परिवर्तन करेंगे दस दस अप्रैल को, तब बुध देवता का जो नीच राशि है, जो उनकी नीच राशि में वो गोचर कर रहे हैं, उसके परिणाम भी आपको देखने को मिलेंगे। बुध देवता का जो नीच भंग है वो सोलह अप्रैल को फिर उसके बाद होगा, क्योंकि सोलह अप्रैल को वो राशि परिवर्तन करके मेष राशि में आकर गोचर करने लग जाएंगे। तो ये भक्तगणों अप्रैल दो हज़ार इक्कीस का मुख्य ग्रह गोचर था, जहां पर पांच ग्रह अपनी राशि का परिवर्तन करने जा रहे हैं। चलिए भक्तगणों, अब हम चर्चा करने जा रहे हैं कि meen rashi के जातकों के लिए जो इनकम की स्थिति है वो अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में किस प्रकार रहने वाली है। इनकम की चर्चा करने के लिए हमेशा आपकी कुंडली के हम लोग यहाँ पर ग्यारहवें भाव का अध्ययन करते हैं और साथ ही साथ आपकी कुंडली के द्वितीय भाव का हम लोग अध्ययन करते हैं। अब अगर हम लोग ग्यारहवें भाव को देखें तो ग्यारहवें भाव में शनिदेव अपने ही घर यानी कि मकर राशि में स्व राशि में विराजमान हैं और बृहस्पति देवता जो कि यहाँ पर नीच अवस्था में विराजमान थे वो अपना राशि परिवर्तन करके आपकी कुंडली के बारहवें भाव में आकर विराजमान हो जाएंगे। अब वैसे तो बृहस्पति देवता का आपकी कुंडली के बारहवें भाव में विराजमान होना आपको नुकसान पहुंचाता है, परंतु इनकम की दृष्टि से तो शनिदेव इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं और शनिदेव आपको भरपूर लाभ इस समय पर दे पाएंगे, क्योंकि शनिदेव अब पूर्ण रूप से अपने प्रभाव आपके जीवन में दिखा पाएंगे। यानी कि जो लोग बिजनेस ओनर्स हैं, चाहे आप नौकरी पेशा व्यक्ति हो, कई लोगों के लिए अप्रेजल का समय है, तो एक अच्छा अप्रेजल मिलने की शुभ सूचना आपको प्राप्त हो सकती है, एक अच्छा बोनस आपको मिलने की खुशखबरी आपको प्राप्त हो सकती है। अगर आपका अपना बिजनेस है तो नए ऑर्डर्स मिलना, कच्चे माल का सस्ता हो जाना या सरकारी नीतियों की वजह से आपके बिजनेस को किसी न किसी प्रकार से एक सपोर्ट मिल सकता है जो आपकी इनकम को बढ़ाने वाला सिद्ध हो सकता है। हो सकता है आपके बिजनेस के लिए नए इन्वेस्टर्स आपको मिल जाएं या कोई व्यक्ति पार्टनरशिप में आकर आपके बिजनेस से जुड़ने का सुझाव आपको दे और आपके बिजनेस में कैपिटल को इन्वेस्ट करे, यानी और पैसे इन्वेस्ट करे। तो कुल मिलाकर इनकम की दृष्टि से तो ये महीना मुझे आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा दिखाई दे रहा है। सीधे सीधे इनकम को बढ़ाने की अपॉर्चुनिटीज आपको प्राप्त होंगी। और एक और खुशखबरी अगर मैं आपको दूं तो यहाँ पर सूर्य देवता भी राशि परिवर्तन करेंगे चौदह अप्रैल को आकर वो आपकी कुंडली के द्वितीय भाव में विराजमान हो जाएंगे, वहां पर वो उच्च अवस्था में होंगे। तो अगेन ये आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा समय रहने वाला है। सरकारी नीतियां भी आपके बहुत ज्यादा सपोर्टिव होने वाली हैं, स्पेशली आपकी स्थायी संपत्ति को लेकर। जो जो भी आपका बैंक बैलेंस है या आपकी जो अचल संपत्ति है उसमें इस समय पर मुझे मजबूती दिखाई दे रही है, उसके बढ़ने के आसार मुझे नजर आ रहे हैं। तो कुल मिलाकर इनकम की दृष्टि से आप लोगों के लिए ये बहुत ही बेहतरीन समय है। इस समय को अगर आप और ज्यादा अपने लिए अच्छा बनाना चाहते हैं तो शनिदेव की आराधना करना आपके लिए अत्यंत लाभकारी सिद्ध होगा। और शनिदेव की आराधना करना भी कोई बहुत मुश्किल नहीं है। शनिदेव जी के मंदिर जाइए आप लोग हर शनिवार को और वहां पर जाकर उनके सामने एक दिया जलाइए, दिए में तिल डालिए, सरसों का तेल डालिए। उसके बाद शनिदेव के बीज मंत्र से आप उनका उनकी आराधना कीजिए। उनकी आराधना करने के लिए आपको इस मंत्र का प्रयोग करना है, ओम प्राम प्रीम प्रौम सह शनिश्चराय नमः। इस बीज मंत्र का प्रयोग करने से निश्चित तौर पर शनिदेव आपसे प्रसन्न होंगे, आपको शुभ फल प्रदान करेंगे।
मेरा नाम गायत्री है, मैं गांधीनगर दिल्ली इकतीस से आई हूँ। मेरे पति को एक बहुत प्रॉब्लम थी, बीमारी थी कई, शुगर, बी पी और भी कई बीमारी। मैंने यहाँ गुरुजी से वो बनवाया लॉकेट, तो उससे मेरे पति सही रहे, स्वास्थ्य सही रहा और अब सही है, बहुत फायदा हुआ। आपको कोई परेशानी हो आप गुरुजी के पास आओ, मिलो, सब समस्या का हल हो जाएगा और सब सही रहेगा यहाँ। जय शनिदेव।
चलिए भक्तगणों, चर्चा को आगे बढ़ा रहे हैं। बात करते हैं कि कार्यस्थल पर हालात कैसे रहने वाले हैं, यानी कर्मों की दृष्टि से ये जो महीना है वो आप लोगों के लिए कैसा रहेगा। अगर आप नौकरी पेशा व्यक्ति हैं तो आपके वर्क प्लेस पर सिचुएशन कैसी रहेगी, और साथ ही साथ यहाँ पर चर्चा होगी अगर आप नई जॉब की तलाश कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए महीना कैसा है। और यहाँ पर आप यदि बिजनेस ओनर हैं, आपका अपना ऑफिस है, अपना कार्यालय, अपनी फैक्ट्री है, तो वहां पर हालात आप लोगों के लिए किस प्रकार रहने वाले हैं। इस चर्चा को करने के लिए हमेशा आपकी कुंडली के हम लोग दशम भाव का अध्ययन करेंगे। दशम के मालिक हैं आपके लिए बृहस्पति देवता। अब बृहस्पति देवता तो कहीं से भी आप लोगों के लिए एक अच्छी स्थिति में नहीं है, तो ये दर्शा रहा है कि वर्क प्लेस पर किसी न किसी प्रकार की अड़चन आ सकती है। इनकम की ओर से नहीं आएगी वो अड़चन, परंतु कुछ ऐसी सिचुएशन खड़ी हो सकती है जो आपके रास्ते में एक रोड़ा बन जाए या आपके टाइम को वेस्ट कराने वाली हो, या मान लीजिए अगर आपको एक अच्छा अप्रेजल मिल रहा है तो उसकी वजह से आपके कलीग्स आपसे जल सकते हैं, या आपके प्रति एक जेलेसी की भावना के कारण आपको अहित करने का प्रयास कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों से आपको सावधान रहने की बहुत ज़्यादा इस समय पर आवश्यकता है। बृहस्पति देवता इस समय पर काफ़ी कमज़ोर स्थिति में आ जाएंगे, वो आपको बिल्कुल भी किसी भी प्रकार का सपोर्ट नहीं दे पाएंगे। तो इस समय पर आपको अपने ही ऊपर विश्वास बना के रखना है, अपने आप को मजबूत करना है, अपने आ, अपना ध्यान आपको स्वयं ही रखने की इस समय पर आवश्यकता है। अब आप में से कई सारे व्यक्ति ये सोच रहे होंगे कि बृहस्पति देवता तो पहले से ही काफी समय से नीच चल रहे थे, अब वो बारहवें भाव में भी आ गए, तो अब तो हमारे लिए अभी भी ये समय अच्छा नहीं हुआ। तो ऐसे तो हमारे जीवन की जो गाड़ी है वो बार बार रुक जा रही है, हमारे प्रगति का जो मार्ग है उसमें बार बार बाधाएं आ रही हैं, तो हम कैसे अपने जीवन में आगे बढ़ें? तो इसका बड़ा सरल सा, बड़ा आसान सा उपाय है, आपको अपने हाथ में एक मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठित पुखराज की अंगूठी धारण करने की आवश्यकता है। बृहस्पति आपके कार्यस्थल को भी कंट्रोल करते हैं और आपके लग्न भाव को भी कंट्रोल करते हैं, तो इसलिए उनकी मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठित जागृत अंगूठी धारण करने से आपके जीवन में मान, सम्मान, ऐश्वर्य, धन, किसी भी चीज की कभी कमी नहीं होगी। वर्क प्लेस पर हमेशा आपका सम्मान होगा, चाहे आप अपना बिजनेस करते हो, चाहे आप कहीं पर नौकरी करते हो, हर प्रकार से हर जगह पर आप ही की जय जयकार, आप ही का मान सम्मान होगा। अगर आपको ये अंगूठी कहीं भी अपने आसपास नहीं मिल पा रही है तो आप चिंतित ना हो, स्क्रीन पर आ रहे नंबरों पर एक बार हमसे संपर्क करके अवश्य देखें। आप दुनिया में के किसी भी कोने में हो, हम आपके घर पर ये मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठित पुखराज की अंगूठी आप तक पहुंचाएंगे। ये हमारे सिद्ध शनि मंदिर में हमारे guru rajneesh rishi ji तैयार करते हैं और इस अंगूठी को धारण करने से निश्चित तौर पर आपको फायदा होगा। इस अंगूठी को प्राप्त करने का एक और तरीका है, हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से भी आप इसे घर बैठे मंगा सकते हैं। लिंक आपके स्क्रीन पर है, शनिदेव डॉट यू एस स्लैश कार्य सिद्धि। ये लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है। उसके साथ साथ एक मंत्र सिद्ध, सीधे सीधे मंत्र सिद्ध अगर आप अंगूठियाँ खरीदना चाहते हैं तो राशि रतन के नाम से एक लिंक दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ऊपर ही मिल जाएगा, ज़्यादा नीचे जाने की आवश्यकता नहीं होगी। तो उस पर क्लिक कीजिएगा और आप घर बैठे इस अंगूठी को आप प्राप्त कर सकते हैं। चलिए, साथ ही साथ मैं एक और चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप नई नौकरी की इस समय पर तलाश हैं तलाश कर रहे हैं तो आपको असफलता हाथ लगने की ज़्यादा संभावनाएं बनी हुई हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर्म की दृष्टि से आपको नहीं प्राप्त हो रहा है। तो छात्र छात्राओं को या युवक युवतियों को जो अपनी नौकरी चेंज करना चाहते हैं, बदलना चाहते हैं, वो अभी थोड़े समय रुक जाएं, वरना आप ना तो इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे। तो जल्दबाजी ना करें इसमें, समय को थोड़ा अच्छा होने दें, तभी आप इस दिशा में कोई कदम उठाएं। चलिए भक्तगणों, चर्चा को आगे बढ़ा रहे हैं, बात करते हैं कि भाग्य की दृष्टि से आप लोगों के लिए जो महीना है वो किस प्रकार रहने वाला है। जब कभी इस चर्चा को करेंगे तो आपकी कुंडली के नवम भाव का हम लोग अध्ययन करेंगे। नवम के स्वामी आपके लिए मंगल देवता, मंगल देवता सामने पूर्ण दृष्टि से इसी भाव को देख रहे हैं, परंतु राहु देवता के साथ विराजमान होने की वजह से वो अंगारक योग का निर्माण कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनकी जो दृष्टि है वो शुभ नहीं है। कहीं ना कहीं इससे आपके भाग्य को थोड़ी सी चोट पहुंचती है। अब इस स्थिति में बदलाव होगा, परंतु चौदह अप्रैल के पश्चात जब मंगल अपनी राशि का परिवर्तन करेंगे और आकर मिथुन राशि में गोचर करने लगेंगे, तब आपको केतु देवता का प्रभाव जो है वो ज्यादा दिखने लगेगा। और केतु देवता आपके भाग्य के भाव में बैठे हुए हैं, तो ये तो आप लोगों के लिए शुभ ही फल प्रदान करने वाला है। अगर आप किसी भी प्रकार का इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए जो ज़्यादा बेहतर समय है वो यही है कि आप यहाँ पर चौदह अप्रैल के पश्चात किसी भी प्रकार के डिपॉजिट या किसी भी प्रकार के इन्वेस्टमेंट को करें, चाहे आप शेयर्स में इन्वेस्ट करते हो या किसी भी प्रकार का कोई गोल्ड में इन्वेस्ट करते हो, तो उसके लिए जो बेहतर समय है वो सोलह अप्रैल यानी कि चौदह अप्रैल और सोलह अप्रैल के बाद का ही समय है। क्यों मैं सोलह कर रहा हूँ, सोलह अप्रैल बोल रहा हूँ, इसकी भी अभी हम लोग चर्चा करेंगे। अचानक कहीं से धन संपत्ति प्राप्त होने की संभावना भी आप लोगों के लिए अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में बनी हुई है। तो कुल मिलाकर भाग्य का सपोर्ट है वो शायद महीने की शुरुआत में तो आपके साथ इतना ज़्यादा नहीं है, परंतु जैसे जैसे महीना प्रोग्रेस करेगा, जब मंगल राशि का परिवर्तन करेंगे, तब थोड़ा सा जो केतु देवता का प्रभाव है वो आपको ऊपर ज़्यादा दिखने लगेगा, जो अचानक संपत्ति के रूप में आपको हासिल होगा।
चलिए भक्तगण, चर्चा को आगे बढ़ा रहे हैं, परंतु उससे पूर्व बात कर लेते हैं कि भाग्य का आपके जीवन में क्या रोल है। अब कोई भी व्यक्ति अगर अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहता है तो वो कर्म करता है। जब वो कर्म करता है और उसके कर्म सही दिशा में होते हैं तो उसका फल उसे प्राप्त होता है। परंतु इसमें भाग्य का एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। अगर भाग्य साथ नहीं दे रहा है तो कर्म आप करते रहेंगे पर फल आपको प्राप्त नहीं होंगे। आपके फल हो सकता है कोई और कमा कर ले जाए, यानी आपकी मेहनत आपकी, मौज कोई और मारे। ऐसी भी स्थिति से कई सारे लोग गुजरते हैं। तो ये सब भाग्य का ही किया कराया है। जब कभी भाग्य साथ नहीं देगा तो व्यक्ति ऐसे ही अपने जीवन में दर दर की ठोकरें खाता रहता है। अब आप में से कई सारे व्यक्ति ये सोच रहे होंगे तो इससे बचने का क्या उपाय है? तो उपाय तो बड़ा सरल है। आपकी कुंडली में अगर हम भाग्येश को मजबूत कर दें, भाग्य के स्वामी को हम लोग स्ट्रेंथ प्रोवाइड करें, बल प्रदान करें, तो भाग्य साथ देने लगेगा। फिर तो बस आपको कर्म करने हैं और आपकी मेहनत अवश्य रंग लाएगी, मेहनत का फल आपको अवश्य प्राप्त होगा। अब जो भी व्यक्ति ऐसा महसूस कर रहे हैं कि आपकी किस्मत खराब है, भाग्य साथ नहीं दे रहा है, मेहनत तो आप करते हैं परंतु फल कहीं ना कहीं किसी ना किसी वजह से अटक जाता है, तो इस स्थिति से आगे बढ़ने के लिए, बाहर निकलने के लिए आप क्या कर सकते हैं, हमारे सिद्ध शनि मंदिर के guru rajneesh rishi ji से अपनी कुंडली का अध्ययन कराएं। उन्हें तीस वर्षों का ज्योतिष का अनुभव है, उनसे आप ज्योतिष परामर्श हासिल करें, वो आपको आपके भाग्य को मजबूत करने के उपाय अवश्य बताएंगे। हमारे सिद्ध शनि मंदिर की गुरु माँ रुक्मणी से भी आप अपनी कुंडली का अध्ययन करा सकते हैं और इसके लिए आपको कहीं दूर जाने की आवश्यकता नहीं है। स्क्रीन पर आ रहे नंबरों पर आप हमें संपर्क करें और guru rajneesh rishi ji या गुरु माँ रुक्मणी से आप अपॉइंटमेंट लें। साथ ही साथ आप में से जो भी व्यक्ति किसी भी प्रकार की परेशानी से जूझ रहे हैं और किसी कार्य की सिद्धि करना चाहते हैं, किसी कार्य में सफलता हासिल करना चाहते हैं, उन वो लोग स्क्रीन पर आ रहे हैं एक और जो लिंक है Shanidev dot U S slash कार्य सिद्धि, उस पर क्लिक कर सकते हैं। ये मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है, उस पर क्लिक करें, अपनी परेशानी के अनुसार हमें आवेदन भेजें। इससे आपको तीन फायदे होंगे। सबसे पहला तो guru rajneesh rishi ji आपकी कुंडली देखकर वीडियो कॉल के माध्यम से आपको परामर्श देंगे और ये परामर्श आप लाइफ टाइम हमसे कभी भी प्राप्त कर सकते हैं। यानी सिर्फ एक बार ऐसा नहीं है कि आपकी बात होगी, उसके पश्चात भी अगर कभी जीवन में आपको कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना है तो वो भी आप गुरु जी से कंसल्ट करके ले सकते हैं। साथ ही साथ जो दूसरा फायदा यह है वो है कि हमारे सिद्ध शनि मंदिर से आपको guru rajneesh rishi ji द्वारा मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठित की हुई दो से तीन अंगूठियां अपनी परेशानी के अनुसार मिलेंगी। यानी कि जैसी जैसी जिस व्यक्ति की परेशानी है उसके उपाय के स्वरूप में आपको ये मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठित अंगूठियां, रत्नों की अंगूठियां प्रदान की जाएंगी, जिन्हें आप घर बैठे कहीं भी मंगवा सकते हैं। तीसरा फायदा यह है कि आपको एक मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठित सर्व मनोकामना सिद्धि लॉकेट भी हमारे सिद्ध शनि मंदिर से प्राप्त होगा और इसे पहनकर आपकी हर मनोकामना जल्द से जल्द पूरी होगी। तो बिल्कुल भी देर ना करें, जो लिंक मैंने आपको बताया, जो आपकी स्क्रीन पर भी आ रहा है, उसे क्लिक करके या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उस लिंक पर क्लिक करके आप अपनी परेशानी के अनुसार हमसे संपर्क साधें। चलिए भक्तगणों, चर्चा को आगे बढ़ा रहे हैं, बात करते हैं कि स्वास्थ्य की दृष्टि से आप लोगों के लिए जो महीना है वो किस प्रकार रहने वाला है। जब कभी स्वास्थ्य की चर्चा करेंगे तो लग्न के स्वामी का हम लोग हमेशा ही ध्यान करते हैं। लग्न के स्वामी आप लोगों के लिए इस महीने कमजोर रहने वाले हैं, क्योंकि बृहस्पति आपकी कुंडली के बारहवें भाव में छह अप्रैल से आके गोचर करने लगेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर बुध देवता भी दस अप्रैल के बाद से अपने अशुभ परिणाम आपको दिखाने लगेंगे। नीच अवस्था में होने की वजह से वो किसी न किसी प्रकार की परेशानी को उत्पन्न करेंगे। तो श्वास से संबंधित परेशानियां हो सकती हैं, खांसी, जुकाम, बुखार, इनसे रिलेटेड कोई परेशानी हो सकती है, या फिर गला बैठना, या फिर स्किन से रिलेटेड कोई डिसीजेस आपको घेर सकते हैं। तो इस समय पर आपको अत्यंत सावधान रहने की आवश्यकता है, क्योंकि आपके जो लगन के स्वामी हैं वो कहीं ना कहीं आपको मदद पहुंचाने में अब भी सक्षम नहीं है। उनकी स्थिति बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो रही है आप लोगों के लिए। तब तक जब तक इनकी स्थिति मजबूत ना हो जाए तब तक आपको अत्यंत सावधानी बरतने की आवश्यकता है। चलिए, ये तो हो गई स्वास्थ्य की बात। अब चर्चा करते हैं कि लाइफ पार्टनर के साथ आपके रिलेशंस कैसे रहने वाले हैं अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में। फ्रेंड्स के बीच में आपकी जो पैठ है वो कैसी रहने वाली है। साथ ही साथ यहाँ पर हम लोग चर्चा करेंगे कि अगर आप किसी बिजनेस में बिजनेस पार्टनर के साथ इन्वॉल्व हैं तो उनके साथ आपके रिलेशंस कैसे रहने वाले हैं अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में। इस अध्ययन को करने के लिए हमेशा सप्तम भाव का हम लोग अध्ययन करते हैं। सप्तम के स्वामी आपके लिए बुध देवता, बुध देवता नीच अवस्था में विराजमान है आपकी लग्न भाव में ही, तो इसका तो दुष्परिणाम आपको देखने को मिलेगा। काफी हद तक तो ये दुष्परिणाम कम रहने वाला है अप्रैल दो हज़ार इक्कीस की स्टार्टिंग में, क्योंकि तब शुक्र के उच्च की अवस्था में होने की वजह से इस नीच का भंग होता है।
परंतु जब शुक्र राशि परिवर्तन करेंगे तब आपको ये प्रॉब्लम्स दिखने लगेंगी। तो अप्रैल की शुरुआत से ही हल्की हल्की दरारें आपके रिलेशनशिप्स में, पार्टनरशिप में, अपने लाइफ पार्टनर के साथ, अपने फ्रेंड सर्कल में आपको दिखने लगेंगी और एक गलत कदम आपको गलत दिशा में लेकर जा सकता है, एक गलत दिशा में ढकेल सकता है। तो इस समय पर संयम बनाना आपके लिए अत्यंत आवश्यक है। आप ही को आगे बढ़कर अपने इन रिलेशनशिप्स को, अपने पार्टनरशिप्स को, अपनी फ्रेंडशिप को सेव करना पड़ेगा। चलिए भक्तगण, चर्चा को आगे बढ़ा रहे हैं। बात करते हैं कि अभी जिन लोगों की शादी नहीं हुई है उन लोगों के लिए अप्रैल दो हज़ार इक्कीस कैसा रहने वाला है। अब क्योंकि बृहस्पति देवता इतने सपोर्टिव आप लोगों के लिए है नहीं, तो कहीं ना कहीं शादी के जो योग हैं वो भी अभी बनने की जो संभावना है वो कम ही बनी हुई है। और अगर आप रिलेशनशिप में हैं, यानी कि प्रेम आ, प्रेम प्रसंग में आप युवक या युवती हैं, तो आप इस समय पर अपने जो रिलेशनशिप है उसको शादी में कन्वर्ट करने का प्रयास ना करें, अन्यथा कोई अड़चन खड़ी हो सकती है। अभी थोड़ा समय आपको वेट करने की आवश्यकता है। चलिए भक्तगणों, चर्चा को आगे बढ़ा रहे हैं। बात करते हैं कि स्टूडेंट्स के लिए जो महीना है वो किस प्रकार रहने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पर हम लोग चर्चा करेंगे कि बच्चों का माता पिता माता पिता के प्रति जो बर्ताव है वो कैसा रहने वाला है अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में। इन सभी चर्चाओं को करने के लिए हमेशा आपकी कुंडली के हम लोग पंचम भाव का अध्ययन करते हैं। पंचम मुख्य ग्रहों से वंचित है, तो यहाँ पर ग्यारहवें भाव में बैठे शनिदेव भी पूर्ण दृष्टि से यहाँ पर नजर डाल रहे हैं, क्योंकि वो अपने घर में विराजमान है तो आपको शुभ फल ही प्रदान करेंगे। तो बच्चों का पढ़ाई में मन लगेगा, अच्छा वो परफॉर्म करेंगे, रिजल्ट्स भी कई बच्चों के लिए आने वाले हैं, वो उनके फेवर में आते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। माता पिता भी अपने बच्चों से इस समय पर खुश रहेंगे। तो कुल मिलाकर स्टूडेंट्स के लिए ये काफ़ी अच्छा समय है जिसमें उनका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा, नई नई चीज़ों को पढ़ने की उनकी जिज्ञासा भी बढ़ेगी और अपने जीवन में सफलता प्राप्त करने के मार्ग पर वो आगे बढ़ चलेंगे। चलिए भक्तों, यही आज मुझे आपसे चर्चा करनी थी आपके राशिफल के लिए। कुल मिलाकर अगर मैं बात करूं तो शनि का प्रभाव पूर्ण रूप से आपको दिखने वाला है, जो आपकी इनकम को मजबूत कर रहा है। भाग्य का जो पूरा पूरा साथ है वो आपको शुरुआत में तो नहीं मिलेगा, परंतु सोलह अप्रैल के बाद निश्चित तौर पर अवश्य मिलेगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से महीना इतना अच्छा नहीं है और साथ ही साथ फ्रेंडशिप्स, रिलेशनशिप्स, पार्टनरशिप्स, इन सबको बचाने का दायित्व भी आपके ऊपर इस महीने आ रहा है।
अब हम चर्चा करेंगे उन उपायों की जो कि नवरात्रि से संबंधित हैं, जिन्हें आपको तेरह से बाईस अप्रैल के बीच में करना है। अब हम उनकी चर्चा करने जा रहे हैं। चलिए भक्तगणों, अब मैं आपको बताने जा रहा हूं वो विशेष उपाय जिनकी चर्चा मैंने आपसे शुरुआत में भी की थी कि क्योंकि अप्रैल दो हज़ार इक्कीस का महीना नवरात्रि का पावन महीना है, जिसमें माता रानी का आशीर्वाद अपने भक्तगणों पर बना रहता है, तो आप कुछ विशेष उपाय करके अपने और अपने परिवार के ऊपर माता रानी की जो कृपा है उसको सदैव बनाने के लिए उनसे निवेदन कर सकते हैं, उनको प्रसन्न कर सकते हैं। चाहे आप नई नौकरी की तलाश में हो, चाहे आप अपने स्वास्थ्य से संबंधित किसी परेशानी से जूझ रहे हो, अगर आप निसंतान दंपत्ति हैं और संतान की किलकारियां सुनने के लिए आप इंतजार कर रहे हैं परंतु कोई समाधान नहीं हो पा रहा है, तो मैं आपको हर समस्या से संबंधित एक उपाय अवश्य आपको बताऊंगा। ये उपाय उन लोगों के लिए भी होगा जो कर्ज में डूबे हुए हैं या शत्रुओं द्वारा सताए गए हैं, और ये उपाय उन लोगों के लिए भी है जो शादी करने की जिनकी उम्र हो गई है परंतु अभी तक वो हाथ पर हाथ धरे बैठे हुए हैं, उनके सामने कोई अच्छा रिश्ता नहीं आ पा रहा है। तो अब विलंब नहीं करते हैं और शुरुआत करते हैं सबसे पहले उपाय के साथ, जो कि नई नौकरी या जॉब पाने के लिए है। नई नौकरी या जॉब पाने के लिए आपको इस उपाय को नवरात्रि के नौ दिनों तक लगातार करना है। प्रत्येक दिन सुबह उठकर आप नहाने धोने के पश्चात जब पूजा कर रहे हैं तो उस समय पर आप एक बताशा लें और उसके ऊपर एक लौंग रखें और उसे दुर्गा माता को अर्पित करें। जब आप दुर्गा माता को ये बताशा अर्पित कर रहे हो तो उस समय पर आप इस मंत्र का इक्कीस बार जाप करें। सर्व बाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्वितः मनुष्यो मत प्रसादने भविष्यति ना संशयः। मैं पुनः आप लोगों के लिए इस मंत्र को दोहराने जा रहा हूं। सर्व बाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्वितः मनुष्यो मत प्रसादेने भविष्यति ना संशयः। इस मंत्र का आपको इक्कीस बार जाप करना है जब आप बताशे पर लौंग रखकर देवी दुर्गा को अर्पित कर रहे हैं। और ये उपाय आपको नौ दिन यानी कि तेरह से बाईस अप्रैल जब नवरात्रों का पावन पर्व पड़ेगा, उन नौ दिनों तक आपको लगातार इस उपाय को प्रत्येक दिन करना है।
अब अगला जो उपाय है वो उन लोगों के लिए है जो स्वास्थ्य से जुड़ी परेशानियों से जूझ रहे हैं, डॉक्टरों का चक्कर लगा लगा कर थक गए हैं पर कोई उपाय नहीं मिल रहा है। तो अब देवी माँ की कृपा पाने का और उनके आशीर्वाद से जल्द से जल्द अपनी हेल्थ से जुड़ी हर परेशानी का उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूं। इस उपाय में आपको क्या करना है, प्रत्येक दिन नहाने धोने के पश्चात जब आप देवी माँ को पूजा अर्पित कर रहे हैं तो उन्हें एक लाल पुष्प चढ़ाएं। ध्यान रखें ये जो पुष्प है इसकी जो पत्तियां हैं वो कहीं से टूटी ना हो, कहीं पर भी इसकी जो डंडी है नीचे से वो टूटी नहीं होनी चाहिए। एक पूरा साफ सुथरा सा लाल पुष्प आपको माता रानी को अर्पित करना है। जब आप इस पुष्प को अर्पित कर रहे हैं तो आप इस मंत्र का इक्यावन बार जाप करें। ओम क्रीम कालिकाय नमः। मैं पुनः आपके लिए इस मंत्र को दोहराने जा रहा हूं। ओम क्रीम कालिकाय नमः। इस मंत्र का आपको इक्यावन बार जाप करना है। निश्चित तौर पर माता रानी की कृपा से आपके जो स्वास्थ्य है उसमें जल्दी सुधार होगा। चलिए भक्तगणों, अब ये अगला उपाय उन लोगों के लिए है जो कि कर्ज में अपने सर तक डूबे हुए हैं। बहुत ज्यादा उन लोगों पर कर्जा हो गया है, ब्याज चुकाने तक की उनकी हालत इस समय पर नहीं है, या फिर वो लोग जिनका बात बात पर किसी न किसी से विवाद हो जाता है या शत्रुओं के द्वारा वो अत्यंत सताए जा रहे हैं, परेशान किए जा रहे हैं, तो उन लोगों के लिए मैं एक बहुत ही चमत्कारी और असरदार उपाय बताने जा रहा हूं। ये उपाय भी आपको नवरात्र के दौरान ही करना है और इसमें आपको क्या करना है, जब आप सुबह माता रानी को पूजा अर्पित कर रहे हैं तो उनके सामने गूगल की सुगंध वाली जो धूप है वो आप उनके सामने जलाएं। ये उनको बहुत ज्यादा पसंद है, बहुत ज्यादा प्रिय है। और जब आप इस धूप को जला रहे हैं उसके पश्चात आप इस मंत्र का एक सौ आठ बार जप करें। ओम दुम दुर्गाय नमः। बड़ा सरल सा ये मंत्र है, मैं पुनः आप लोगों के लिए रिपीट कर देता हूं। ओम दुम दुर्गाय नमः। इस मंत्र का आपको एक सौ आठ बार जाप करना है। इससे निश्चित तौर पर माता रानी की कृपा आपके परिवार पर बनेगी, वो आपकी हर परेशानी में रक्षा करेगी। जल्द ही आपको इस कर्ज से निजात मिलेगी और आपके शत्रु भी आपको अब परेशान नहीं कर पाएंगे।
ये उपाय आपको नवरात्रि के प्रत्येक दिन करना है। चलिए भक्तगणों, अब अगला उपाय उन लोगों के लिए है, विशेष तौर पर उन लड़कियों के लिए है जिनकी शादी नहीं हो पा रही है, उसमें बार बार कोई ना कोई अड़चन आ जाती है, अच्छे रिश्ते उनको प्राप्त नहीं हो रहे हैं। तो उन लड़कियों को विशेष तौर पर नवरात्रों के पावन दिनों में इस उपाय को अवश्य ही करना चाहिए। इस उपाय को करने के लिए आप सुबह नहाने धोने के पश्चात माता रानी को पीले फूलों की जो माला होती है, जो हम गेंदे के फूलों की माला लेते हैं, उसे आप माता रानी को अर्पित करें। और जब आप ये माला अर्पित कर रहे हो तब इस मंत्र का इक्यावन बार आपको जप करना है। मंत्र जो है वो कुछ इस प्रकार है। कात्यायनी महामाये महायोगिनी यधीश्वरी नंद गोपसुतम देवी पति में कुकु ते नमः। मैं पुनः आप लोगों के लिए इस मंत्र को रिपीट करने जा रहा हूं, ध्यान से इसको नोट कर लीजिएगा। कात्यायनी महामाये महायोगिन यधीश्वरी नंद गोपसुतम देवी पति में कुकु ते नमः। इस मंत्र का यदि आप जाप करते हैं तो निश्चित तौर पर आपके मन के मुताबिक आपके सामने एक रिश्ता अवश्य ही जल्द ही आएगा। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं वो विशेष उपाय जिसको निसंतान दंपत्ति अपने जीवन में प्रयोग करके जल्द ही अपने घर में संतान की किलकारियों का सुख प्राप्त कर सकते हैं। ये उपाय बड़ा सरल है। आपको देवी दुर्गा को यानी कि दुर्गा माता को पान के पत्ते अर्पित करने हैं। आप उन्हें नित्य प्रतिदिन पांच पान के पत्ते अर्पित करें, पर ध्यान रखें कि वो जो पान का पत्ता आप उन्हें अर्पित कर रहे हैं वो कहीं भी से भी कटा फटा ना हो, कहीं से भी टूटा ना हो, उसमें छेद ना हो, किसी भी प्रकार का जो निशान होते हैं वो बहुत ज्यादा ना हो। ऐसा एक साफ सुथरे पान के पांच पत्ते आपको दुर्गा माता को अर्पित करने हैं। और जब आप इन्हें ये पत्ते अर्पित कर रहे हैं तो आप दोनों ही पति पत्नी को इस मंत्र का इक्यावन बार जप करना है। मंत्र इस प्रकार है। नंद गोप गृह जाता यशोदा गर्भ संभवा ततस्तौ नाश्यसामी विंध्याचल निवासिनी।
मैं पुनः आप लोगों के लिए इस मंत्र को रिपीट कर देता हूं। नंद गोप गृह जाता यशोदा गर्भ संभवा ततस्तौ नाश्यसामी विंध्याचल निवासिनी। इस मंत्र का यदि आप पति और पत्नी इक्यावन बार जाप करते हैं और माता रानी को साफ सुथरे पान के पांच पत्ते नित्य प्रतिदिन अर्पित करते हैं, नवरात्रि के हर दिन आपको इस उपाय को करना है, तो निश्चित तौर पर माता रानी की कृपा से जल्द ही आपके घर में भी जो संतान की किलकारियां हैं वो गूंजेंगी। चलिए भक्तगणों, इसी के साथ आज के इस प्रोग्राम को मैं यहीं पर समाप्त करने जा रहा हूं। आशा करता हूं आपको ये उपाय पसंद आया होगा और इनको आप अपने जीवन में अपनाकर अपने जीवन को बेहतर बना पाने में समर्थ होंगे। इसी मंगल कामना के साथ कि नवरात्रि की शुरुआत से ही माता रानी का जो आशीर्वाद है वो सदैव आपके और आपके परिवार के ऊपर बना रहे, हमेशा आपके घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहे। मैं आप लोगों से अब विदा लेता हूं। अब आपसे मुलाकात होगी अगले महीने। तब तक के लिए जय शनिदेव।